चलिए तो शुरू करते हैं वाटर सॉल्युबल विटामिन यानी विटामिन बी वन, जिसका साइंटिफिक नाम है थियामिन। इसके फंक्शन के बारे में बात करते हैं, यानी यह गुड एपेटाइट को मेंटेन करती है, यानी इस विटामिन के कारण हमको भूख ज़्यादा लगती है। यह हमारी बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट का यूज़ करवाता है। जो कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी में स्टोर होता है उसका यूज़ करवाने के लिए विटामिन बी वन बहुत ही आवश्यक होती है। It is needed for brain metabolism, यानी ब्रेन में जो मेटाबॉलिज्म होता है उसमें भी यह बहुत ही हेल्पफुल होती है। इसकी डिफिशियंसी से कौन सी डिसीज़ हो जाती है? लॉस ऑफ एपेटाइट, यानी भूख समाप्त हो जाती है। और विटामिन बी की कमी से वेरी वेरी रोग हो जाती है, नर्वस सिस्टम प्रॉब्लम हो जाती है, ओडिमा, वीकनेस, हेडेक और जीआईटी डिसऑर्डर हो जाते हैं, यानी विटामिन बी वन की कमी से, यानी B, B for beri beri, इसकी कमी से हमें बेरी बेरी रोग हो जाता है। उसके बाद इसकी डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट कितनी होती है? One point five M G per day, यानी इसमें इसकी आवश्यकता में one point five M G per day होती है। उसके बाद इसका सोर्स है राइस ब्रैन और बीट ब्रान, यानी राइस के जो छिक्कल होते हैं, चावल के छिक्कल और जो गेहूं के छिक्कल होते हैं उसमें विटामिन बी वन पाई जाती है। नट्स और पल्सेस यानी जो दाल होती हैं उसमें पाई जाती है। ईस्ट, एग और मीट, मिल्क, ये सभी प्रकार के यानी जो खाने वाली चीज़ें हैं उसमें यह विटामिन बी वन पाई जाती है। उसके बाद विटामिन बी टू, जिसका साइंटिफिक नेम है रिबोफ्लेविन। इसके फंक्शन क्या है? यह उन हार्मोन्स को रेगुलेट करता है जो कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म करते हैं। यानी पीछे वाला क्या था, विटामिन बी वन का यूज़ यानी फंक्शन क्या था, ये जो हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट होता है उसको ये मेटाबॉलिज्म कराने में हेल्प करती है। उसी प्रकार का इसका फंक्शन है, यह उन हार्मोन्स को रेगुलेट करता है जो कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म करते हैं। ऑप्टिक नर्व्स को भी स्टिमुलेट करता है, जो ऑप्टिक नर्व्स होती हैं उसको स्टिमुलेट करने का वर्क करता है। इसकी डिफिशियंसी डिसीज़ कौन सी होती है, यानी इसकी डिफिशियंसी से कौन सी डिसीज़ हो जाती है? इंजरी ऑफ लिप्स और cracks of the mouth angle, red and dry skin, hair loss यानी आपके बाल गिरने लगते हैं, रेड ईज जो आपकी आइज़ होती हैं, आनी आँखें होती हैं लाल हो जाती हैं, रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम भी हो जाती है। इसकी डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट कितनी होती है? जीरो पॉइंट फाइव से पर डे, यानी zero point five M G per day आपको इसकी आवश्यकता होती है। इसका वही सोर्स है मिल्क, लीवर, एग यॉल्क और स्पॉट क्रेयल्स जो होते हैं उससे ये आपको प्राप्त होती है विटामिन बी टू।
Vitamin B three, B three का नेम है नियासिन। आपने बहुत बार इसको पढ़ा भी होगा, देखा भी होगा। विटामिन बी थ्री नियासिन, इसके फंक्शन क्या होते हैं? इट परफॉर्म मेटाबॉलिक फंक्शन, यानी मेटाबॉलिक फंक्शन को ये परफॉर्म करती है। ये कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने में हेल्प करता है। ये नर्वस सिस्टम को प्रॉपर रूप से वर्क करने में भी हेल्प करता है। इसकी डिफिशेंसी से कौन कौन सी डिसीज़ होती है? इसकी डिफिशेंसी से डिसीज़ होती है डर्मेटाइटिस, यानी इन्फ्लामेशन ऑफ स्किन, यानी स्किन में इन्फ्लामेशन हो जाता है, डायरिया हो जाती है, डिमेंटिया यानी मेमोरी लॉस हो जाना, न्यूरोनल डिसऑर्डर, जो न्यूरॉन वाले डिसऑर्डर होते हैं वह सभी हो जाते हैं इसकी कमी से। डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट कितनी होती है? यानी six M G per day इसकी आवश्यकता होती है, जो विटामिन बी थ्री होती है यानी नियासिन। इसका सोर्स क्या है? लीवर, फिश और बीम, बीन और पाइन नट्स, जो पी नट्स होते हैं उससे यह प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से आप इसको भी पढ़ सकते हैं, विटामिन बी थ्री। अब विटामिन बी फाइव बताते हैं आपको, पेंटोथेनिक एसिड। पेंटोथेनिक एसिड क्या होता है, यानी इसके फंक्शन क्या है? यह चिल्ड्रन एंड इन्फेंट की ग्रोथ में हेल्प करता है। B five pantothenic acid, it is required for breakdown of fats and carbohydrate for energy, यानी कार्बोहाइड्रेट को तोड़कर यह हमें एनर्जी प्राप्त कराता है, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है। इसकी रिक्वायरमेंट आरबीसी की फॉर्मेशन के लिए होती है, जो आरबीसी की फॉर्मेशन होती है उसके लिए इसकी आवश्यकता होती है। डिफिशियंसी डिसीज़ कौन सी है? इसकी डिफिशियंसी डिसीज़ है anaemia, growth problem, liver problem, nausea, vomiting, fatty liver. यह इसकी डिफिशियंसी से डिसीज़ हो जाती है। डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट क्या होती है इसकी? Six M G per day. इसका सोर्स क्या होता है? हनी, नट्स, एग और लीवर, फिश, मिल्क और मीट, ब्रान, यह इसके सोर्स होते हैं। तो विटामिन बी फाइव को भी आप आसानी से एक बार देख लें, आपको समझ में आ जाएगी। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन, इसका फंक्शन क्या होता है? इन्फेंट की ग्रोथ के लिए आवश्यकता पड़ती है इसकी। डोपामिन, सेरोटोनिन की फॉर्मेशन के लिए आवश्यकता पड़ती है। Formation of RBC and WBC, WBC और आरबीसी के फॉर्मेशन में भी विटामिन बी सिक्स जो होती है वह हेल्पफुल होती है। इसकी डिफिशियंसी से डिसीज होती है depression, confusion, decrease immune immune function, जो इम्यून फंक्शन होते हैं वह डिक्रीज हो जाते हैं यानी कम हो जाते हैं, और एनीमिया, एनीमिया भी इसकी हो जाती है इसकी कमी से। डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट कितनी होती है? वन पॉइंट सिक्स से two M G per day. Source इसका क्या है? मिल्क, लीवर और एग यॉल्क, मीट और जो हरे पत्ते वाली सब्जियां होती हैं उससे इसकी कमी पूरी हो जाती है, यानी सोर्स इसका स्रोत होता है। तो विटामिन बी सिक्स का क्या है फंक्शन आपको बताया, डिफिशियंसी डिसीज़ बताई, डिप्रेशन बताया, यानी जो इसमें हो जाता है।
फिर आता है विटामिन बी सेवन, बायोटीन जिसको हम कहते हैं। It help in metabolism of carbohydrate, lipid, protein and produce energy. जो कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म होता है उसमें ये हेल्प करता है, लिपिड के मेटाबॉलिज्म में, प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में हेल्प करने के बाद ये हमें एनर्जी देता है। डिफिशियंसी डिसीज़ कौन सी होती है? एलोपेसिया यानी हेयर लॉस, जिसको हम कहते हैं एलोपेसिया। इसमें हेयर का लॉस होता है, हेयर ग्रेइंग, हेयर ग्रे हो जाते हैं आपके, यानी वाइट कलर के होने लगते हैं, ब्लैक नहीं रह जाते हैं। और डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट क्या होती है? हंड्रेड से three hundred microgram per day इसकी आवश्यकता होती है। भाई इसका सोर्स यानी honey, milk, liver, egg yolk, meat, fish, ये इसके वही जो सभी विटामिन के सोर्स होते हैं वही इसमें लिखना है। डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट आपको याद कर लेनी है। आपको डिसीज़ भी पता होगी कि हेयर लॉस होने लगते हैं, हेयर ग्रेइंग हो जाते हैं और मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट लिपिड। तो इस प्रकार से विटामिन बी सेवन का एंड होता है। Vitamin B nine most important vitamin है, फोलिक एसिड जिसको कहते हैं। यह प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है। कंट्रोल होमोसाइटिन लेवल, यानी जो होमोसाइटिन लेवल होता है उसको कंट्रोल करने में हेल्प करता है। It break homocysteine amino acid, जो हम होमोसाइटिन अमीनो एसिड होता है उसको ब्रेक करने यानी तोड़ने में यह हेल्प करती है ये विटामिन बी नाइन। इसकी डिफिशियंसी से डिसीज़ कौन सी होती है? इसकी डिफिशियंसी से डिसीज़ होती है डीएनए सिंथेसिस को इफेक्ट पड़ता है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया जो खतरनाक एनीमिया होती है वह इसकी कमी से हो जाती है। एबनॉर्मल लार्ज जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं वह एबनॉर्मल हो जाती हैं। डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट होती है इसकी 300 से 400 माइक्रोग्राम पर डे इसकी आवश्यकता होती है। इसका सोर्स होता है हरी पत्ती वाली सब्जी, लीवर और एग्स यानी अंडे में इसका जो सोर्स होता है वैसा पाया जाता है विटामिन बी नाइन का, जिसको हम कहते हैं फोलिक एसिड, जिसके फंक्शन को बताया, डिफिशियंसी डिसीज को बताया, डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट और सोर्स क्या है वह आपको हमने डिफाइन किया। उसके बाद बी टाइप की जो लास्ट विटामिन है विटामिन ट्वेल्व।